नमस्कार दोस्तों, Government Employees Welfare में आपका बहुत बहुत स्वागत है रक्सा मंत्राले का बड़ा फैसला सेना के जवानों का खाना होगा और स्वादिष्ट जी हैं दोस्तों, बत्ते में हुई बडोतरी इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब जरूर करें साथ में वीडियो को लाइक करें, सेर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों, आज तक निउस बेपर में छपी एक रिपोर्ट के अनुसार सेना के जवानों को खाना होगा और स्वादिष्ट बत्ते में हुई बडोतरी जी हैं दोस्तों, ये निउस आट जुले 2018 को आज तक निउस बेपर द्वारा अपडेट किया गया है दोस्तों, रक्सा मंत्रा लेने तीनु सेनाओं में जवानों के खाने को और स्वादिष्ट बनाने के लिए मिलने वाले अलाउंस को बढ़ा दिया है रक्सा मंत्री निर्मला सिता रमन ने कॉंडिमेंट अलाउंस के तेज जवानों को अपने रोज की खाने को स्वाधिष्ट बनाने के लिए मसाले छास और गी के लिए अतिरिक पैसा बढ़ा दिया है जी यहां दोस्तों सातों वतनायों के बाद जवानों को सो रुपए अलाउंस के तोर पर मिलते थे लेकिन लागू होने के बाद वास्ता में 89 रुपए ही मिल पा रहे थे ऐसे में जब यह मामला रक्सा मंत्री निर्मला सिता रमन के सामने आया तो उन्होंने तीनों सेनाओं की बैठक बुलाई और जवानों को मिलने वाले इस अलाउंस को बढ़ा कर 119 रुपए हर महिने करने का फैसला किया इससे पहले सेना के जवानों की वर्दी को लेकर भी असमंजस की इस्तिती पैदा हो गी थी ऐसी बाते सामने आये थी की साते बेतन आयोग के लागू होने के बाद जवानों को खुद अपनी ड्रेस ख्रीदनी होगी इसपर रुक्समंद tempted वले इनने साब किया कि ऐसा नहीं है जवानों को पहले की तटरही वर्दी मिलती रहेगी हाला कि जवानों की वर्दी के साथ रक्सा मंद्राले ने 41 ऐसे आइटम खरीदने की छूट दी जिनने जवान अपने अलाउंस से बाहर मार्केट से खरीच सकते हैं दोस्तो सेना और सुरक्सा बलो में वर्दी और खाने पिने की कौलिटी एक समवेदन सिल विसे हैं जिस पर संसत की रक्सा मामलों के इस्ताई समिती भी सवाल खड़े कर चुकी हैं इसके साथ ही कई बार सोसल मीडिया के जरिये भी जवानों को मिलने वाले खराब खाने के वीडियो वाइरल होने से भी केंदर सरकार को किरिकरी हो चुकी है हैसे मैं अलकसा मंतरी स्री निरमला सितारमन ने समय रहते ही तीनों सेनों के जवानों के रोज मर्रा के खानपान से जुड़े इस मुद्दे को हल कर दिया है जिया दोस्तों ये थी जान करी अगर आपको अच्छे लगी तो अपने दोस्तों के साथ से जरूर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें